बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उम्मे मूसा और आप देख रहे हैं Asra Express YouTube and Facebook channel. आज के मौजू का उन्वान है, माएँ दवाओं से कब ठीक होती हैं। हाई स्ट्रीट साहिवाल पर मोटरसाइकिल को पंक्चर लगवाते हुए मैंने ये फ़ैसला किया कि इस हफ़्ते भी अपने घर वापस कबीर वाला ना ही जाऊँ तो बेहतर है। देर तो वैसे भी हो चुकी थी और जहाँ पिछले तीन हफ़्ते गुज़र गए हैं, ये भी गुजार ही लूँ तो फिर गर्मियों की छुट्टियों में एक ही बार चला जाऊँगा। मैं अभी इसी सोचो विचार में खड़ा था कि मेरी नज़र एक पंद्रह सोलह साल के नौजवान पर पड़ी, जिसको मैंने अपनी तरफ मुतवज्जा पाया। वो अजीब सवालिया नज़रों से मेरी जानिब देख रहा था, जैसे मुझसे कोई बात करना चाह रहा हो। लेकिन चूँकि सड़क पर रश बहुत था, इसकी वजह से वो मुझसे बात कर नहीं पा रहा था। जब पंक्चर लग गया तो मैंने दुकानदार को सौ रुपये का नोट दिया। उसने बीस रुपये काट कर बाकी मुझे वापस कर दिए। मैं मोटरसाइकिल पर सवार जैसे ही वापस शहर जाने की तरफ मुड़ने लगा तो वो लड़का जल्दी से मेरे पास आकर कहने लगा, भाईजान, मैं घर से मज़दूरी करने आया था, आज दिहाड़ी नहीं लगी, आप मुझे वापसी का किराया बीस रुपये दे देंगे? मैंने एक उचटती सी निगाह इस पर डाली। बिल्कुल सादा सा लिबास, माथे पर तेल से चिपके हुए बाल, पाँव में सीमेंट भरा जूता। मुझे वो सच्चा लगा। मैंने बीस रुपए निकाल कर उसके हाथ पर रख दिए। वो शुक्रिया अदा करके चलने लगा तो न जाने मेरे दिल में क्या ख्याल आया। मैंने कहा, सुनो, तुम्हें दिहाड़ी कितनी मिलती है? उसके जवाब देने से पहले ही मैंने बाकी के साठ रुपए भी उसकी तरफ बढ़ा दिए।
वो हिचकिचाते हुए पीछे हटा और कहने लगा, नहीं भाईजान, मेरा घर मंढाली शरीफ है। मैं पैदल भी जा सकता था, लेकिन कल से माँ जी की तबीयत ठीक नहीं है, ऊपर से दिहाड़ी भी नहीं लगी। सोचा आज जल्दी जाकर माँ जी की खिदमत कर लूँगा। मैंने कहा, अच्छा ये पैसे ले लो, माँ जी के लिए दवाई ले जाना। तो वो कहने लगा, दवाई? दवाई तो मैं कल ही ले गया था, आज मैं सारा दिन माँ जी के पास रहूँगा तो वो खुद ब खुद ही ठीक हो जाएंगी। माएँ दवाई से कहाँ ठीक होती हैं। बाबूजी, मैंने हैरान होकर पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? इतने में इसकी बस भी आ गई। वो बस के गेट पे लपक कर चढ़ गया और मेरी तरफ मुस्कुराते हुए ज़ोर से बोला, गुल्लू। गुल्लू की बस चल पड़ी, लेकिन गुल्लू के वापस किए हुए साठ रुपए मेरी हथेली पर पड़े हुए थे और मैं हाई स्ट्रीट के रश में ख़ुद को यकदम बहुत अकेला महसूस करने लगा। कुछ सोचकर मैंने मोटरसाइकिल का रुख रेलवे स्टेशन की तरफ मोड़ लिया। मोटरसाइकिल को स्टैंड पर खड़ा करके टोकन लिया और टिकट घर से पचास रुपए में खानेवाल का टिकट लेकर गाड़ी के इंतज़ार में बेंच पर बैठ गया। कब गाड़ी आई, कैसे मैं सवार हुआ, मुझे कुछ खबर नहीं। खानेवाल स्टेशन पर उतरकर फाटक से कबीर वाला की वैन पर सवार हुआ और आखिरी बचे हुए दस रुपये किराया देकर जब शाम ढले अपने घर के दरवाज़े से अंदर दाखिल हुआ तो सामने सहन में चारपाई पर अम्मी जान सर पर कपड़ा बांधे नीम दराज थीं और मेरा बड़ा भाई दवाई का चम्मच भरकर उन्हें पिला रहा था। मुझे देखते ही अम्मी जान उठकर खड़ी हो गईं और ऊंची ऊंची आवाज़ में कहने लगीं, ओ मेरा पुत्र खैर से घर आ गया है, अब मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी। मैं आंखों में आंसू भरते हुए दौड़कर उनके सीने से जा लगा। बस के गेट में खड़े गुल्लू का मुस्कुराता हुआ चेहरा यकदम मेरी आंखों के सामने आ गया और मैं समझ गया कि उसने मुझे साठ रुपए क्यों वापस किए थे। चिराग लेके कोई रास्ते में बैठा था, मुझे सफ़र में जहाँ रात होने वाली थी।
आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप ऐसी ही motivational और islamic वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही घंटी के निशान को दबा दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।